कल धनतेरस है, कल सोना चांदी खरीदेंगे, पूजा पाठ करेंगे, लेकिन आपको क्या पता है कि धनतेरस के दिन यही एक वो दिन है जिस दिन मृत्यु के देवता यमराज जी का पूजन किया जाता है। तो ये बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा, इसलिए मैं आज वीडियो बनाकर बता रहा हूँ। धनतेरस एकमात्र ऐसा दिन है जिस दिन यमराज जी का पूजन किया जाता है और आप लोग जरूर करिए। इससे अकाल मृत्यु घर में नहीं होती है, असाध्य रोग नहीं जकड़ते हैं, तंत्र विद्या से किसी की मृत्यु नहीं होती है, इसलिए इस प्रयोग को जरूर करें। आपको क्या करना है, शाम के समय अगर आपके घर में महिलाएं हैं तो उनसे ये प्रयोग कराएंगे, अगर महिलाएं नहीं हैं तो आप कर सकते हैं। आपको आटे का दीपक बनाना है, उसमें पांच प्रकार के तेल मिला लेंगे, है ना। पांच प्रकार के कोई भी तेल हो सकते हैं, जैसे सरसों का हो गया, तिल का हो गया, फिर बाद में चमेली का हो गया, कोई भी पांच प्रकार के तेल मिलाने हैं। तेल मिलाकर उसके अंदर जो है आपके घर में जो भी माता बहन है वो चार बत्ती बनाएंगे और बत्ती खुद के हाथ से बनाना है, रुई लेके, रेडीमेड बत्ती का प्रयोग नहीं करेंगे। आटे का दीपक बनाएंगे और उस दीपक में चार बत्ती रखनी है और एक ही तरफ रखना है, चारों दिशा में नहीं, एक ही दिशा में चार बत्ती ऐसे लाइन से लगाएंगे, ठीक है। ऐसी चार बत्ती एक लाइन से लगाना है और बत्ती जो है उसका मुख जो है दक्षिण दिशा की ओर रखेंगे, ठीक है। घर के मुख्य द्वार पर, जैसे आपके घर के अंदर एंट्री करते हैं ना, मैं गेट नहीं बोल रहा हूँ, घर का मुख्य द्वार, तो घर के मुख्य द्वार में जैसे एंट्री करते हैं तो राइट साइड में दीपक रखेंगे और दीपक का मुख दक्षिण की ओर होना चाहिए। अब आप क्या करेंगे, दीपक के चारों तरफ जो है थोड़ा सा जल छिड़केंगे। जल छिड़कने के बाद आपको थोड़ा सा पुष्प चढ़ाना है। पुष्प चढ़ाने के बाद लौंग इलायची चढ़ाएंगे, पांच लौंग पांच इलायची रख देंगे। उसके बाद गूगल जलाएंगे, गूगल की धुनी देना है। फिर अगरबत्ती जलाएंगे। अगरबत्ती जलाने के बाद आपको गुड़ रखना है, गुड़, और गुड़ के ऊपर थोड़ा सा जो है आपको घी डालना है। उसके बाद आप कोई भी प्रसाद जो है घर में बनाया हुआ वो आप रख सकते हैं, घर में बनाया वाला होना चाहिए। थोड़ा सा प्रसाद रख देंगे नैवेद्य के रूप में और उसके बाद दीपक जलाएंगे और दीपक जला के हाथ जोड़कर प्रार्थना करेंगे। जो भी आपके घर में माता बहनें हैं वो प्रार्थना करेंगे, या फिर अगर घर में कोई लेडीज नहीं है, आप स्वयं कर रहे हैं, तो फिर आप प्रार्थना करेंगे कि हे यमराज जी, मेरे घर में किसी प्रकार की तंत्र बाधा से मृत्यु ना हो, कोई भी अकाल मृत्यु ना हो, कोई भी असाध्य रोग हमें ना जकड़े, ऐसी आप प्रार्थना करें, हमारे ऊपर दया दृष्टि बनाए रखे, ऐसी प्रार्थना करनी है आपको।
और एक मंत्र दे रहा हूं, इस मंत्र को जप करेंगे कितने बार? इक्यावन बार। छोटा सा मंत्र है ये, यमराज जी का कृपा प्राप्ति का मंत्र है। इस मंत्र के जप से तंत्र बाधा से मृत्यु नहीं होती है, अकाल मृत्यु नहीं होती है, रोगों से मृत्यु नहीं होती है। तो इसका जप केवल धनतेरस के दिन करना है, बाकी दिन वर्जित है ये मंत्र। एक बात का विशेष ध्यान रखेंगे, जब आप मंत्र जप करेंगे तो काला आसन का प्रयोग करना है और आपका मुख उत्तर की ओर होना चाहिए और आप दीपक के सामने बैठे हुए होने चाहिए। जय मां मातंगी।